जीवन में जितने तुम सरल बनोगे उतने ही भगवान के निकट पहुंचोगे। पुरुषों में तो किसी को ज्ञान का अभिमान, तो किसी को बल का अभिमान, तो किसी को पैसा की अभिमान, लेकिन माताएं तो बड़ी सहज होती हैं, आपस में परस्पर बातें कर रही हैं कि इनकी उपमा किससे की जाए। विष्णु चारि भुज विधि मुख चारि, निकट बेश मुख पंच पुरारी। विष्णु के चार हाथ हैं, ब्रह्मा के चार मुख हैं, शिव जी के पांच मुख हैं और उनके पुत्र कार्तिक जी के छह पुत्र हैं, छह मुख हैं। इनकी तुलना किससे की जाए? इन दोनों भाइयों की तो तुलना किसी से कैसे करें? दोनों किशोर हैं और इनमें जो सावला है ये तो बहुत ही सुंदर है, पता नहीं कौन है। एक बोली, हमने तो यह सुना है कि यह दाढ़ी वाला बाबा आया है कल। ये दोनों उसी बाबा के चेला हैं, ये मैंने सुना है। दूसरे बोले कि ये दोनों महाराज दशरथ के पुत्र हैं, बाबा की यज्ञ के रक्षा के लिए आए हैं, ऐसा मैंने सुना है। एक बोले कि मैंने जीवन में बहुत राजकुमारों का दर्शन किया, पर ऐसा रूप हमने कभी नहीं देखा। बोलो जय श्री राम।
जय श्री।
एक ने कहा, बहन अपने मन की बात कह दूं, हमारी बिटिया जानकी है ना, उसके योग्य वर तो केवल ये सावला है।
पर बहन, बड़े लोगों को बड़ा काम होता है। राजा ने प्रतिज्ञा कर ली है कि जो धनुष को तोड़ेगा उसी से विवाह रचा जाएगा। अब ये तो बेचारे सुकुआर है। एक ने कहा कि केवल देखने में छोटे हैं। अरे बहन, केवल देखने में ही छोटे हैं ये, क्या पता यही तोड़ दे। एक बोली कि एक उपाय है, यदि किसी तरह जनक जी इनको एक बार देख ले तो जरूर वो अपने निर्णय को बदलने पर विचार करेंगे, उनको अपना निर्णय बदलना ही पड़ेगा। तब तक एक सखी ने कहा कि ए, मन की लड्डू क्यों खाती हो? अरे हम लोगों का क्या अधिकार है, और यदि धनुष यही तोड़ दे तो, तोड़ दिया तो बताओ। फिर एक सखी बोली कि हमारे मन में तो एक संकल्प जगा है, जीवन में यदि कोई पाठ किया है, कोई पूजा की है, यदि कोई Bhajan किया है हमने, तो हे विधाता उसका संपूर्ण फल सावले सलोने को मिल जाए और यही धनुष को तोड़ दे। जानकी के पति यही बन जाए, यही मेरी इच्छा है।